हेलो फ्रेंड्स, chapter 11 से एग्जांपल नंबर 4 देखिए। Find the surface area of a sphere of radius 7 centimetre. 7 centimetre radius का एक स्फेयर है, स्फेयर यानी कि पूरा गोला, उसका सरफेस एरिया आपने फाइंड करना है। तो इसका सरफेस एरिया यानी कि जो बाहर बाहर जितना भी आपको इसके अंदर दिख रहा है, जहां पे आप कलर कर सकते हो, वो इसका सरफेस एरिया होता है। तो सरफेस एरिया ऑफ स्फेयर का हमारे पास डायरेक्ट फॉर्मूला होता है 4 पाई आर स्क्वायर, जहां पे आर का मतलब रेडियस होता है। तो इस फॉर्मूले में हम वैल्यू फिल करते हैं, 4 का 4, पाई की जगह 22/7 लिया जाता है। अगर स्पेशली किसी क्वेश्चन में बोला जाए कि use pi is equal to 3.14, तो फिर आप उस क्वेश्चन के अंदर पाई की जगह ये वैल्यू यूज करते हैं, अदरवाइज 22/7 का यूज किया जाता है। इंटू में 7 इंटू 7, यहाँ पे रेडियस का स्क्वायर है तो रेडियस को दो बार मल्टीप्लाई करना है। अब 7 से 7 कट गया, यहाँ 4 इंटू 22 इंटू 7, इनका प्रोडक्ट कर लेते हैं। 22 फोर ज़ार एटी एट हो गया, 88 को 7 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, सेवन एट ज़ार फिफ्टी सिक्स का 6 यहाँ और 5 यहाँ, सेवन एट ज़ार फिफ्टी सिक्स और 56 के अंदर 5 जोड़ा तो ये 61 आ गया। तो 616 क्वेश्चन सेंटीमीटर में चल रहा है तो सेंटीमीटर का स्क्वायर लगेगा। ये था एग्जाम्पल नंबर 4। इसके बाद करते हैं हम example number 5। Example number 5 read करते हैं। फाइंड नंबर 1 पे the curved surface area and number 2 the total surface area of a hemisphere of radius 21 centimetre. यहाँ पे हेमिस्फेयर की बात चल रही है। पहले हेमिस्फेयर की फिगर को देखिए। हेमिस्फेयर इस तरह से बन जाता है जैसे आप ऑरेंज को बिल्कुल बीच में से काट दो तो उसके दो पार्ट हो जाते हैं। हेमी का मतलब ही होता है हाफ, यानी हाफ स्फेयर। तो हाफ स्फेयर के जो है ना दो फेसेस बन जाते हैं। एक तो ये रेड वाला जो देख रहे हो आप साइड साइड से, ये होता है इसका कर्व्ड सरफेस एरिया, और ये जो ऊपर सर्कुलर पार्ट होता है ये सर्कल होता है। तो इसके दो ही फॉर्मूले होते हैं, क्योंकि इसके फेस दो हो गए हैं तो इसके दो तरह के फॉर्मूले होते हैं, एक तो कर्व्ड सरफेस एरिया निकालने का और एक टोटल निकालने का। हम नंबर 1 में फाइंड करेंगे curved surface area of hemisphere. तो curved surface area of hemisphere का डायरेक्ट फॉर्मूला होता है 2 पाई आर स्क्वायर. यहाँ क्वेश्चन में 2 की जगह 2, पाई की जगह 22/7 यूज करेंगे और रेडियस हमको दिया हुआ है 21 सेंटीमीटर, तो 21 इंटू में 21। सिंप्लीफाई करते हैं, 7 से 21 कट रहा है, 7 3 जार हो गया 21। अब ये 1 2 3 4, इन चारों नंबरों का आप प्रोडक्ट कर लोगे, ये वैल्यू आएगी 2772। एरिया है तो सेंटीमीटर का स्क्वायर लगेगा।
अब आते हैं total surface area of hemisphere पे। देखिए टोटल सरफेस एरिया के अंदर ये जो कर्व्ड सरफेस एरिया है ये तो होगा ही होगा, प्लस इसका ये जो टॉप है ना जो कि सर्कल की शेप का है, इसका एरिया भी जुड़ जाएगा। तो जब curved surface area two pi r square होता है, इसके अंदर ये सर्कल जुड़ेगा, सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, तो फॉर्मूला बन जाता है थ्री पाई आर स्क्वायर. ये फॉर्मूला हेमिस्फेयर के टोटल सरफेस एरिया का है। तो फॉर्मूला लिखेंगे पहले तो थ्री पाई आर स्क्वायर, उसके बाद यहाँ वैल्यू फिल कर लेंगे थ्री पाई की जगह ट्वेंटी टू बाई सेवन और रेडियस दिया हुआ है क्वेश्चन में ट्वेंटी वन, तो दो बार करेंगे इंटू ट्वेंटी वन, सिंप्लीफाई करेंगे सेवन से यहाँ ये ट्वेंटी वन कट जाएगा पूरा पूरा, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। अब three into twenty two into three into twenty one, इन चार नंबरों का प्रोडक्ट कर लेंगे, ये प्रोडक्ट आएगा फोर वन फाइव एट आंसर में सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस एग्जाम्पल में आपने हेमिस्फेयर के दोनों तरह के सरफेस एरिया फाइंड करने का फॉर्मूला सीखा है। कर्व्ड सरफेस के लिए टू पाई आर स्क्वायर, क्योंकि सिर्फ साइड साइड का निकलता है, टोटल में ऊपर का सर्कल भी जुड़ जाता है, इसलिए फॉर्मूले में थ्री पाई आर स्क्वायर बन जाता है। इसके बाद क्वेश्चन एग्जाम्पल नंबर सिक्स करेंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट एग्जाम्पल के अंदर the hollow sphere in which the circus motorcyclist performs his stunts. A hollow sphere एक खोखला स्फेयर है, खोखला मतलब अंदर से पूरी तरह से वो खाली है, उसके अंदर एक सर्कस का मोटरसाइकिलिस्ट जो है स्टंट परफॉर्म करता है। आपने सर्कस में देखा होगा, मेले वगैरह लगते हैं, वहां पे एक मोटरसाइकिल वाला स्टंट दिखाता है कुएं के अंदर। तो यहाँ कुआं जैसा नहीं है, यहाँ बिल्कुल अंदर बहुत बड़ा ना एक पूरा हेमिस पूरा सॉरी स्फेयर ही है, पूरा का पूरा गोला है। Has a diameter of seven metre, इसका डायमीटर सेवन मीटर है। Find the area available to the motorcyclist for riding. आपने वो एरिया पता करना है जिस पे मोटरसाइकिलिस्ट राइडिंग कर सकता है। अब अपने दिमाग में ही इमेजिन कीजिए कि एक खोखला स्फेयर है, उसके अंदर किसी मोटरसाइकिलिस्ट को डाल दिया, अब वो सब जगह पे घूम सकता है। जितना भी इसका सरफेस एरिया होगा हेमिस्फेयर का, वो उतनी जगह पे मोटरसाइकिल को चला सकता है, घुमा सकता है। वही एरिया हमने फाइंड करना है। तो इस केस के अंदर टोटल सरफेस एरिया लगेगा स्फेयर का, तो area available to the motorcyclist ये हो जाएगा सरफेस एरिया ऑफ स्फेयर।
स्फेयर का वैसे एक ही तरह का फॉर्मूला होता है, क्योंकि स्फेयर का एक ही फेस होता है तो इसका फॉर्मूला भी एक ही होता है। आपसे टोटल सरफेस एरिया कहीं स्फेयर का पूछे या कर्व्ड सरफेस एरिया स्फेयर का पूछे या सिंपली कहे सरफेस एरिया ऑफ स्फेयर, तीनों केस के अंदर आपने को फॉर्मूला एक ही यूज करना है। फॉर्मूला इसका होता है four pi r square. Value fill कर लेते हैं, फोर का फोर, पाई की जगह twenty two by seven. Radius यहाँ पे हमें डायरेक्ट नहीं दे रखा, हमें दिया हुआ है डायमीटर सेवन मीटर, तो डायमीटर से रेडियस बना लेंगे। डायमीटर का हाफ होता है रेडियस, तो रेडियस सेवन बाई टू हो जाएगा। सेवन बाई टू इंटू में सेवन बाई टू, यहाँ पे सेवन से सेवन पूरा पूरा कट गया, टू टू ज़ार फोर होता है और ऊपर में भी फोर है, तो ये दोनों टू कट के इस फोर से कट गए। ट्वेंटी टू को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, वैल्यू आएगी वन हंड्रेड फिफ्टी फोर। और यहाँ क्वेश्चन मीटर में है और हमने एरिया निकाला है तो मीटर का स्क्वायर आएगा। ये इसका आंसर। क्वेश्चन खत्म।